आषाढ़ और सावन के महीनों में बारिश के इंतजार के बाद भादौ की पहली ही रात ने सतना में कहर बरपाया है। रात भर हुई बारिश ने सतना शहर को पानी पानी कर दिया है। गली मोहल्ले जलमग्न हो गए हैं। बारिश का पानी बजबजाते नाले नालियों से होकर लोगों के घरों और दुकानों के अंदर जा घुसा है। शहर की कई सड़कें डूबी नजर आ रही हैं, तो रेलवे ट्रैक, अंडरपास और साइकिल ट्रैक भी पानी पानी हो गए हैं। महापौर योगेश ताम्रकार, कलेक्टर अनुराग वर्मा तथा निगमायुक्त राजेश शाही नगर निगम के अमले के साथ नगर भ्रमण कर जल भराव के हालात का मुआयना करने निकले हैं। नगर निगम के तकनीकी अमले के ज्ञान ने कई जगह उन्हें भी हैरानी में डाल दिया है। शुक्रवार और शनिवार को दरमियानी रात हुई बारिश सतना शहर के लोगों के लिए मुसीबत का सबब बन गई है। पूरी रात हुई बारिश ने नगर निगम की जल निकासी व्यवस्था की पोल खोल कर रख दी है। नाली नालों के गलत निर्माण और अतिक्रमण के जिन ने शहर को पानी पानी कर दिया है। भरूत नगर, बरदाडीह, बदखर, पन्ना नाका, चकबंदी, उमरी, बगहा, राजेंद्र नगर, अमृत कॉलोनी, जवान सिंह कॉलोनी आदि मोहल्लों में पानी नाले नालियों से उफन कर दुकानों और घरों में घुस गया है। मुख्य मार्ग भी 2 फीट तक पानी में डूबा है। कई इलाके तो ऐसे हैं जहां अभी तक नालियां ही नहीं हैं। सिटी कोतवाली के आगे बना रेलवे का प्रेम नगर अंडरपास तथा मुख्तारगंज रेलवे फाटक में भी रेलवे ट्रैक के ऊपर पानी भर गया है। बिलहटा में बाणसागर की लोअर पुरवा नहर का अंडरपास भी पानी में डूब गया है। उधर 5.25 करोड़ की लागत से बनाए गए स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट का साइकिल ट्रैक भी लोगों के लिए आफत बन गया है। सड़क किनारे जल निकासी के मार्ग बंद कर बनाया गया ट्रैक अब जल भराव का कारण बन रहा है। पन्ना नाका में सड़क का पानी जहां नाले में नहीं जा पा रहा है, वहीं चकबंदी क्षेत्र में भी पानी की राह साइकिल ट्रैक ने रोक रखी है। भादों की पहली रात हुई आफत की बारिश के बाद शनिवार की सुबह शहर में जल भराव के हालातों ने जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है। जानकारी मिलते ही महापौर योगेश ताम्रकार, कलेक्टर अनुराग वर्मा तथा कमिश्नर नगर निगम राजेश शाही स्थितियों की जानकारी लेने सड़क पर निकल पड़े हैं। मेयर कलेक्टर ने खुद भी कई जगह घुटनों तक भरे पानी में खड़े होकर हालात देखे और नगर निगम के अमले को तत्काल वैकल्पिक इंतजाम करने के निर्देश दिए हैं। इस दौरान प्रभावित लोगों ने उनके सामने व्यवस्था पर नाराजगी भी जताई है और नगर निगम के अमले के लापरवाह रवैये से भी अवगत कराया है। नगर निगम के नवनिर्वाचित महापौर के शपथ लेने के 5 दिन के अंदर ही उनके सामने जलभराव की यह बड़ी चुनौती आ खड़ी हुई है। मेयर योगेश ताम्रकार ने शहर का भ्रमण करने के दौरान माना कि इस समस्या की जड़ नालियों का टेक्निकली गलत निर्माण तथा अतिक्रमण है। उन्होंने कहा कि कई जगह देखने में आया है कि नालियों में लेवल नहीं मिलाया गया है, कई जगह जल निकासी के रास्तों पर अतिक्रमण है। उन्होंने कहा कि अगले 4 दिनों के अंदर ये सारे हर्डल दूर कर दिए जाएंगे। स्थायी समाधान की कार्ययोजना पर काम शुरू कर दिया जाएगा।